नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आप सबका स्वागत है। मेरा नाम है Vineet Sagar. Weekly mock questions for prelims 5 सितंबर से लेके 12 सितंबर तक का इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कौन कौन सा है चेक कर लेते हैं। आगे जाने से पहले लेक्चर पर लाइक का बटन, चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब भी कीजिएगा। हमें सपोर्ट करने के लिए आप चैनल के मेंबर बन सकते हो ज्वाइन बटन के थ्रू। आज का question number 1, which of the following seas और लैटिट्यूड्स और channels are bordering और क्रॉसिंग ताइवान? वीडियो पॉज कीजिए, मैं आपको 3 सेकंड्स दूंगा, वीडियो पॉज करके आंसर बताने की कोशिश कीजिए। I hope आपने आंसर किया होगा। Now the answer is option A, 1, 2, 3 and 4 only. सबसे पहले ताइवान का मैप देख लेते हैं। देखिए ताइवान काफ़ी न्यूज़ में रहा है। रिसेंटली चाइना एंड ताइवान के बीच में जो इश्यूज है उसके रिगार्डिंग हमने एक वीडियो बनाया था। आप Harshit Dwivedi नाम के साथ सर्च कीजिए, आपको वो वीडियो मिल जाएगा, काफ़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियो है। तो ताइवान इतना न्यूज़ में है इसलिए आपको इसके बारे में मैप नॉलेज 100% होना चाहिए। देखिए दोस्तों, रिसेंटली चाइना ने अपने मिलिट्री एयरक्राफ्ट भेजा था ताइवान के अंडर। एक प्रातास आइलैंड है इधर, इस प्रातास आइलैंड इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा, ये ताइवान के अंडर है। तो इसके ऊपर जब एयरक्राफ्ट भेजे तो ताइवान ने रिटेलिएट भी किया था, तो इसलिए न्यूज़ में रहा है। आप देखिए चाइना एंड ताइवान के बीच में से एक स्ट्रेट निकलता है जिसका नाम है ताइवान, ताइवान स्ट्रेट। जब एक बड़े लैंड मासेस, दो बड़े लैंड मासेस के बीच में से इस तरह ओशन या सी होता है, इसको स्ट्रेट बोलते हैं। जैसे इंडिया एंड श्रीलंका के बीच में पाक स्ट्रेट है, एक नहीं दोस्तों। आप देखिए ताइवान के नॉर्थर्न साइड में ईस्ट चाइना सी है, सदर्न साइड में बैशी चैनल है, फिर आपको इधर साउथ चाइना सी दिख रहा है and western sorry eastern side में आपको फिलीपींस सी दिख रहा है। तो ये सारी इंपॉर्टेंट हो गए। इसके आसपास दो छोटे आइलैंड्स है जो जापान के कंट्रोल में है, इरियोमोटे जिमा एंड इशिगाकी शिमा, ये भी आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। अब हमारे क्वेश्चन पर आता है। देखिए साउथ चाइना सी तो ऑब्वियसली है, ईस्ट चाइना सी भी है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, देखिए दोस्तों ट्रॉपिक ऑफ कैंसर भी ताइवान से ही निकलता है, तो वो भी हो गया। बैशी चैनल मैंने आपको दिखा दिया ताइवान के सदर्न साइड में। एंड फाइनली आता है सेलेबस सी। ये जो सेलेबस सी के बारे में हमने मैप सीरीज में डिस्कस किया था, ये एक्चुअली फिलीपींस के नीचे आता है और इंडोनेशियन आइलैंड्स है और फिलीपींस के बीच में आपको सेलेबस सी मिलेगा। तो सेलेबस सी इसमें ऑड हो गया। तो answer is option A, 1, 2, 3 and 4 only. Question number 2, consider the following statements with respect to transport and marketing assistance for specified agriculture product scheme. Which of the following statements is or are correct? Video pause कीजिए और आंसर बताइए। Now the answer is option C, 1 and 3 only. सबसे पहले ट्रांसपोर्ट एंड मार्केटिंग असिस्टेंस होता क्या है? देखिए एज द नेम इंडिकेट्स, ये असिस्टेंस देता है ट्रांसपोर्टिंग के लिए एंड मार्केटिंग के लिए। किस चीज का? एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स का। देखिए फार्मर्स को अगर अपने जो प्रोडक्ट्स है वो इंटरनेशनल मार्केट में बेचना है तो इसके लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया फार्मर्स को सपोर्ट करते हैं या असिस्टेंस देते हैं, बेसिकली फाइनेंशियल असिस्टेंस देते हैं transport and marketing assistance scheme के through. This is for specified agriculture products. इसका मतलब यह है सारे एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स इसमें कवर नहीं है। वो कौन कौन सा नहीं है अगर आपको पता करना है तो आप गूगल में जाके सर्च कीजिए ये स्कीम के बारे में। इनके ऑफिशियल साइट में एनेक्शर 1 में वो लिखा हुआ है कौन कौन सा एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स इसमें कवर नहीं है। आप देखिए Rate of assistance have been increase by 50% by export by sea. अब जो रिविजन हुआ ना दोस्तों, अगर आपको शिप से या बाय सी ट्रांसपोर्ट करना है अपना प्रोडक्ट्स, तो इसमें 50% इंक्रीज हुआ है जो असिस्टेंस है। एंड अगर आप एयर बाय एयर आप ट्रांसपोर्ट करोगे तो आपको 100% इंक्रीज हुआ है, ठीक है। ये जो रीसेंटली रिविजन हुआ ना, ये रेट है, ठीक है। 50% बाय सी इंक्रीज हुआ, 100% हुआ बाय एयर, ठीक है दोस्तों। आप देखिए स्टेटमेंट्स में क्या लिखा है। पहला स्टेटमेंट तो बेसिक डेफिनेशन है, scheme aims to provide assistance for the international component of freight and marketing of agriculture produce. Second statement क्या लिखा है, assistance will be provided on export of all agriculture products. गलत, ऑल नहीं है ना, मैंने आपको बताया अनेक्शर 1 में कुछ एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स का नाम बताया हुआ है। तीसरा ministry of commerce and industry के अंदर ही आता है, तो ये स्टेटमेंट सही हो जाता है, option C 1 and 3 only. Question number 3, it is a process based on earthworms and microorganisms whose joint action provides degradation and detoxification of organic waste as well as conversion into a product to be used for agronomic purposes. About which process the statement refers to? Video pause कीजिए और आंसर बताइए। Now the answer is option B, vermicomposting. देखिए वर्मी कंपोस्टिंग हमने डेली न्यूज में कवर भी किया था। ये न्यूज में इसलिए आया था, Sukhet model is an initiative by doctor Rajendra Prasad agriculture university at Pusa in Samastipur district. देखिए बिहार में सुखेत मॉडल करके एक इनिशिएटिव लेके आया था, काफ़ी सक्सेसफुल भी रहा था। बेसिकली ये जो है ऑर्गेनिक मैन्योर बनाता है। ऑर्गेनिक फार्मिंग के लिए हम कोई केमिकल फर्टिलाइजर्स यूज़ नहीं करते हैं, तो इसके लिए एक ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर है बेसिकली। ये है कंपोस्ट, जिसको बायो कंपोस्ट भी बोलते हैं। अब ये कंपोस्ट बनाने वाला जो तरीका है ना दोस्तों, प्रोसेस, इसको वर्मी कंपोस्टिंग बोलते हैं। देखिए this is a process based on earthworms and micro organism. Basically दो छोटे-छोटे कंटेनर बनाते हैं, ठीक है, उसके अंदर क्या है, मिट्टी भर देते हैं। उस, उस मिट्टी में कई सारे अर्थवर्म्स और नॉर्मल माइक्रो ऑर्गेनिजम्स तो होगा ही, और अर्थवर्म्स को उसमें डालना पड़ता है। सबसे पहला इनिशियली जब करोगे ना, उसमें अर्थवर्म्स को डालना पड़ता है, तो धीरे-धीरे उधर ही वो पाया जाएगा बाद में। तो इसमें जितने भी वेस्ट वगैरह ना, हमारा एग्रीकल्चरल वेस्ट या फिर हमारा किचन में जो ऑर्गेनिक वेस्ट वगैरह है, वो आप डाल सकते हो, वो उधर ही पड़े पड़े सड़ जाएगा, सड़ सड़ के वो फर्टिलाइजर बन जाएगा। बेसिकली उसको फर्टिलाइजर बनाने का काम करेगा अर्थवर्म्स और जितने माइक्रो ऑर्गेनिजम्स वगैरह है, ठीक है। इन दोनों मिलके ये जितने वेस्ट है ऑर्गेनिक वेस्ट, इसका डिग्रेडेशन डिटॉक्सिफिकेशन करते हैं, फाइनली इसको कन्वर्ट करते हैं एक फर्टिलाइजर के रूप में। फर्टिलाइजर मतलब ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर। उस फर्टिलाइजर को या ऑर्गेनिक मैन्योर को आप यूज कर सकते हो नॉर्मल कल्टीवेशन में, जितने भी पौधे वगैरह उसके नीचे आप डालोगे तो अच्छा ग्रोथ होगा। तो ये है दोस्तों basically vermicomposting. So very important है वर्मी कंपोस्टिंग, मेंस में भी पूछ सकता है, क्योंकि आजकल ये जो ऑर्गेनिक फार्मिंग काफ़ी न्यूज़ में है, तो ऑर्गेनिक फार्मिंग का एक फर्टिलाइजर, बेसिकली ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर का सबसे अच्छा एक एग्जाम्पल एंड इनिशिएटिव है वर्मी कंपोस्टिंग जो है, ठीक है। So the answer is option B, vermicomposting. Question number 4, the Tamil Nadu government announced plans to set up India's first dugong conservation reserve in the Palk Bay on the southeast coast of state. Consider the following statements with respect to dugong, which are correct. Video pause कीजिए और आंसर बताइए।
Now the answer is option D, 1, 2 and 3, तीनों स्टेटमेंट सही है। देखिए दोस्तों, Tamil Nadu government dugong conservation reserve बनाने वाला है। वो इंडिया का पहला कंजर्वेशन रिजर्व होगा डुगोंग्स के लिए। कहाँ पे बनाएगा? पाक बे में। पाक बे कहाँ पे? मान लीजिए इंडिया है, ये श्रीलंका है, इधर आपको पाक बे मिलेगा, तो इधर ही बनाएगा डुगोंग कंजर्वेशन रिजर्व। अब ये डुगोंग का फोटो मैं इधर डाला नहीं हूँ, सॉरी फॉर दैट, आप सर्च कीजिए गूगल में आपको मिल जाएगा। ठीक, इसके बारे में कुछ फन फैक्ट्स है। बेसिकली इनका लेंथ हो जाता है 13 फीट तक एंड मैक्सिमम वेट जो है 270 किलो तक हो जाता है। इनका जो मैक्सिमम एज है वो 70 ईयर्स तक है। They are referred to as sea cows also, ठीक है, इनको सी काउज भी बोलते हैं। और इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है, दे आर हर्बीवोर्स। ये खाता है, क्या खाता है? सी ग्रास खाता है। जो शालो सी में नीचे सी फ्लोर में सी ग्रास होता है उसी को खाता है। बोला ही जाता है ये एक दिन में 40 किलो तक सी ग्रास खा लेते हैं, ठीक है। आप देखिए कुछ और इंफॉर्मेशन है। They are sirenians and therefore related to manatees. जिनकी जो फैमिली है वो सिरेनियन फैमिली है। मनाटीज मतलब डुगोंग जैसे दिखने वाला दूसरा एक मैमल है दोस्तों, ठीक है। ये दोनों एक जैसा दिखता है पर ये दोनों अलग है, ठीक है। मनाटीज के भी आप सर्च कीजिए आपको मिल जाएगा फोटोज वगैरह। दो दे रिसेंबल कैटाशियंस। कैटाशियंस मतलब क्या है? जो वेल्स, डॉल्फिन्स, पोपोइसेस वगैरह होता है ना, ये सब कैटाशियंस हैं। इनके जैसे थोड़ा सा दिखेगा पर एक्चुअली ये कैटाशियन नहीं है, ठीक है। They are believed to be descendants of land mammals and make them more closely related to elephants than whales. ये व्हेल्स से जितना रिलेटेड है ना, उनकी जो बॉडी पार्ट्स वगैरह, उससे ज़्यादा ये एलिफेंट से रिलेटेड है, ये बोला जाता है बायोलॉजिकली, ठीक है। अब देखिए, they live in coastal waters of Pacific Ocean, Indian Ocean, from East Africa to the Red Sea and Australia. तो इनका हैबिटेट बता दिया। अब आप स्टेटमेंट देख लेते हैं। It is a species of sea cow found throughout the warm latitudes of the Indian and western Pacific Ocean. देखिए इंडियन कोस्टल वाटर्स में सी को, सी काउस का प्रेजेंस जो है बहुत है। आप ओडिशा से लेके तमिलनाडु या अपना वेस्टर्न कोस्ट में भी आ जाओ, आपको इस सी कोस्ट कोस्टल एरिया में मिलेगा, ठीक है, जिसको डुगोंग बोलते हैं। And it is the only marine mammal that is herbivorous. देखिए कई सारे मरीन मैमल्स हैं पर इसमें जो हर्बीवोरस है बस सी काउ है या डुगोंग है। They are protected in India under schedule 1 of the wild life protection act 1972। बिल्कुल सही, तो तीनों स्टेटमेंट सही है। Answer is option D, 1 2 1 3। Question number 5, consider the following statements with respect to tokenization. Which of the following statements are correct? Video pause कीजिए और आंसर बताइए। आई होप आपने आंसर किया होगा। Answer is option 1 and 3 only. देखिए टोकनाइजेशन के ऊपर एक पीपीटी ऑलरेडी बना रखा हूँ, वीडियो शॉर्टली अपलोड हो जाएगा, तो उसमें मैं पूरी तरह समझाऊंगा आपको टोकनाइजेशन क्या है। इधर हम ब्रीफली डिस्कस कर लेते हैं। देखिए टोकनाइजेशन होता क्या है। It is a process of turning sensitive data into non sensitive data called tokens. तो बेसिकली होगा ये, कि हमारे जो सेंसिटिव डाटा, सेंसिटिव डाटा मतलब हमारे जो कार्ड डिटेल्स वगैरह है, पेमेंट इन्फॉर्मेशन है, ये अभी कोई भी थर्ड पार्टी साइट में स्टोर नहीं होगा। इसको टोकनाइज, टोकनाइज करेगा बेसिकली। देखिए आपने जो अमेजोन, फ्लिपकार्ट, फ़ोन पे वगैरह यूज़ करते हो ना, तब आप ये देखा होगा आपकी जो कार्ड डिटेल्स है, जो आप एक बार यूज़ करने से आपकी जो कार्ड डिटेल्स उसमें सेव हो जाता है। बस आपको अपना सीवीवी टाइप करना होता है, फिर ओटीपी आएगा, वो टाइप किया, हो गया आपका परचेज या जो भी ट्रांजैक्शन है। तो इसको रोकने के लिए आरबीआई अभी टोकनाइजेशन लेके आना वाला है। टोकनाइजेशन में क्या होगा, it will replace the original data with an unrelated value of the same length and format. जो ओरिजिनल डाटा है उसको बदल लेगा, ठीक है, टू एन अनरिलेटेड वैल्यू, ऐसे एक वैल्यू में बदल देगा जो हमारी समझ में नहीं आएगा, किसी का समझ में नहीं आएगा, पर हमारे जो एक्चुअल डेटा है वो उसमें छुपा हुआ होगा, हिडन होगा बेसिकली। पर इसको आप एनक्रिप्शन से कंपेयर मत कीजिएगा, ये एनक्रिप्शन नहीं है। एनक्रिप्शन में दूसरा कुछ कोड में वो एनक्रिप्ट किया जाता है, फिर उनको डिक्रिप्ट करना पड़ता है, इसमें कोई एनक्रिप्शन नहीं होता। Tokens are sent on organization's internal system for use. The original data is stored in a secure token vault. तो बेसिकली एक वॉल्ट में हमारा जो डेटा है सेव होगा। अब ये करेगा कौन? ये हमारे जो कार्ड इशूअर्स है ना, जैसे मान लीजिए आपके पास सिटी बैंक का क्रेडिट कार्ड है या आपके पास एक्सिस बैंक का क्रेडिट कार्ड है, तो वही जो कार्ड इशूइंग कंपनी है, कार्ड इशूइंग बैंक जो है, वही ये टोकनाइजेशन वाला प्रोसेस करेगा, ये बोला जा रहा है। अब recently RBI has decided to extend the scope of tokenization from mobile phones and tablets to include, देखिए ये टोकनाइजेशन हर चीज में होगा, laptops, desktops, wearables like wrist watches, bands, मतलब आजकल हर चीज डिजिटाइज हो गया ना। आपके रिस्ट वॉच में भी ऐसे wrist watch, smart wrist watches आया है जिसे आप कॉल उठा सकते हो, गाना सुन सकते हो, तो ये सभी में टोकनाइजेशन का जो सुविधाएं हैं वो लाने की कोशिश करेगा आरबीआई जो है। As well as internet of things devices में भी आईओटी, आईओटी आपको पता ही होगा, मैंने काफ़ी बार आपको बताया है आईओटी के बारे में। आईओटी ऐसा एक चीज़ होगा, हर चीज़ को इंटरनेट कंट्रोल करेगा, कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है आपको, ठीक है। ऐसा एक जनरेशन आने वाला है, आज से 20 या 25 साल बाद ऐसा होना, हो जाएगा कि हर चीज़ जो है हमारा इंटरनेट कंट्रोल करेगा। आप टोकनाइजेशन के बारे में जो डिटेल्स है मैं आपको उस वीडियो में बताऊंगा, इधर मैं ऊपर ऊपर से बता के गया, ठीक है दोस्तों। देखिए, it can be used to secure sensitive data by replacing the original data with an unrelated value of same length and format, बिल्कुल सही। It is a type of encryption, ये गलत है, ये एनक्रिप्शन नहीं होता है, बस आपकी जो डाटा है उसको सेव किया जाएगा एक वॉल्ट में, एक सिक्योर्ड एरिया में। Reserve Bank of India has decided to extend the scope of tokenization to include consumer devices as well as Internet of Things devices. ये मैंने आपको बता दिया। तो answer is option C, 1 and 3 only. Question number 6, consider the following statements regarding Pradhan Mantri Annadata Aay Sanrakshan Abhiyan, which are correct. Video pause कीजिए और आंसर बताइए।
Now the answer is option D, 1, 2 and 3, तीनों स्टेटमेंट सही है। देखिए जो प्रधानमंत्री अन्नदाता आय संरक्षण अभियान है, इसके अंदर तीन स्कीम्स हैं, हमने डेली न्यूज में एक बार कवर किया था। एक है private procurement and stock scheme. ये क्या होता है? This allows the participation of private sector in procurement of food grains. देखिए वैसे आपको पता है गवर्नमेंट एमएसपी में फूड क्रॉप्स प्रोक्योर करता है फार्मर से, तो इसमें प्राइवेट सेक्टर का भी पार्टिसिपेशन इंश्योर करता है पीपीएसएस की। अगर फार्मर्स को ज्यादा प्राइस मिल रहा तो ठीक है, यही है private procurement and stock scheme. दूसरा है प्राइस सपोर्ट स्कीम। ये क्या होता है? ये इंप्लीमेंट होता है किसके थ्रू? नाफेड के थ्रू। अब ये नाफेड क्या है? National agricultural cooperative marketing federation है। ये क्या करता है? It undertakes procurement as and when prices fall below the MSP. MSP से नीचे जब प्राइस सीड्स का, पल्सेस का, कॉटन का, तो जो नाफेड है ये एमएसपी में प्रोक्योर करता है प्राइस सपोर्ट स्कीम के थ्रू। तो बेसिकली प्रधानमंत्री अन्नदाता आय संरक्षण अभियान के अंदर जो प्राइस सपोर्ट स्कीम है ये undertakes procurement as and when prices fall below the MSP. तो गवर्नमेंट नाफेड के थ्रू ही ये प्रोक्योर करता है। तीसरा है प्राइस डेफिशिएंसी पेमेंट स्कीम। ये क्या होता है? Under this farmers will be compensated for the difference between MSPs for select crops and their actual market prices. देखिए इसमें क्या डायरेक्ट पेमेंट देता है, मतलब एमएसपी और एक्चुअल प्राइस के बीच में जो डिफरेंस होगा ना कभी-कभी, ये फार्मर्स को डायरेक्ट ट्रांसफर करेगा, मनी ट्रांसफर करेगा। ये होता है पीडीपीएस स्कीम। आप देखिए यही तीन स्कीम के बारे में इधर लिखा हुआ है, पढ़ लीजिएगा। So option D 1 2 1 3। Question number 7, consider the following pairs, which of the pairs given are correctly matched. Video pause कीजिए और आंसर बताइए। Now the answer is option B, 1, 3 and 4 only. Statement 2 गलत है। देखिए जो ब्रू अकॉर्ड है, Bodo peace accord, Karbi Anglong peace agreement, NLFT, ये सब के बारे में हमने काफी बार डिस्कस किया है। आप एक एक Harshit Dwivedi नाम के साथ सर्च कीजिए, आपको वीडियोस मिल जाएगा। और एक बार ब्रीफली बता देता हूँ, ब्रू अकॉर्ड क्या है? बेसिकली ब्रू ट्राइब से रिलेटेड है। It gives the Bru the choice of living in either state. Tripura या मिजोरम में इनको रहने को लेके काफी प्रॉब्लम्स हुआ था, इसलिए Tripura state government, Mizoram state government, government of India, Bru leaders, ये सब मिलके एक एग्रीमेंट साइन किया था जिसको ब्रू अकॉर्ड बोलते हैं। बेसिकली इनका रहने का जो एरिया इनको लेके एग्रीमेंट है। दूसरा है बोडो अकॉर्ड या बोडो एग्रीमेंट जो बोलते हैं, ये बेसिकली आसाम में हुआ था। तो ये बोडोलैंड टेरिटोरियल रीजन के लिए जितने लोग फाइट कर रहे थे तो उनको थोड़ा सा शांति दिलाने के लिए ये एग्रीमेंट साइन किया था। इसके through Bodoland territorial area district को बोडोलैंड टेरिटोरियल रीजन करके इनके जो मैप है इन सबको रीड्रॉ करके एग्रीमेंट पीस अकॉर्ड साइन किया था। यह है बोडो लैंड वाला इश्यू। एक्चुअली मैं थोड़ा थोड़ा ही बता रहा हूँ, एक्चुअली बहुत मेजर इश्यू है, इसके बारे में काफ़ी कुछ बताना पड़ेगा अगर बताने लगेगा तो, ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है UPSC के लिए। तीसरा है कार्बी आंगलोंग एग्रीमेंट, ये भी आप आसाम से रिलेट कर सकते हो। बेसिकली आसाम की टेरिटोरियल इंटीग्रिटी इंश्योर करने के लिए कार्बी आंगलोंग एग्रीमेंट साइन हुआ था। जितने military out sorry militant outfits हैं या आर्म्ड आउटफिट्स हैं उनका और गवर्नमेंट के बीच में, ठीक है। ये लेटेस्ट साइन हुआ था 4 सितंबर 2021 में।
National Liberation Front of Tripura, ये भी आप सेम ही रिलेट कर सकते हो, ये भी एक आउटफिट था, बेसिकली इंसर्जेंसी वाला इशू था। तो उनका और त्रिपुरा गवर्नमेंट के बीच में बेसिकली सेंट्रल गवर्नमेंट भी इन्वॉल्व था, त्रिपुरा गवर्नमेंट भी इन्वॉल्व था, इनका भी एक पीस एग्रीमेंट बेसिकली एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन हुआ था। तो आप एनएलएफटी को त्रिपुरा से रिलेट कर सकते हो। अब देखिए ब्रू मिजोरम सही है, बोडो पीस अकॉर्ड वेस्ट बंगाल गलत है, ये भी आसाम आ जाएगा, कार्बी आंगलोंग आसाम सही है, एनएलएफटी त्रिपुरा। तो answer is option B 1, 3 and 4। Question number 8, which of the following are types of technical textiles under National Technical Textile Mission? Video pause कीजिए और आंसर बताइए। Now the answer is option E, 1, 2, 3 and 4। चारों जो है दोस्तों टाइप्स ऑफ टेक्निकल टेक्सटाइल्स है। टेक्सटाइल क्या होता है दोस्तों? सिंपल भाषा में एनी फिलामेंट, फाइबर और yarn that can be made in a fabric और क्लॉथ। कोई भी चीज हो, चाहे वो फिलामेंट हो, फाइबर हो, यार्न हो, अगर आप इससे एक फैब्रिक बना सकते हो या एक कपड़ा बना सकते हो तो इस, ये हो गया टेक्सटाइल। तो मतलब जितने थ्रेड्स है, कॉर्ड्स है, रोप्स है, ब्रेड्स है, लेस है, एम्ब्रॉयडरी है, नेट्स है, ये सारे टेक्सटाइल्स का एग्जाम्पल है। अब टेक्निकल टेक्सटाइल्स क्या हो गया? जब ये टेक्सटाइल्स का इस्तेमाल कई सारे इंडस्ट्रियल सेक्टर में होता है तो इनको टेक्निकल टेक्सटाइल बोलता है। फॉर एग्जाम्पल अगर आप एग्रीकल्चर फील्ड में यूज करोगे तो उसको एग्रोटेक बोलेगा। देखिए एग्रीकल्चर एक्टिविटीज के लिए भी तो कई सारे टेक्सटाइल्स का इस्तेमाल हम करते हैं, है कि नहीं? हर चीज ऐसा नहीं कि पुराने जैसा कोई कपड़ा से आप करते हो, आप क्रॉप्स जो है हार्वेस्टिंग के बाद कलेक्ट करने के लिए हम क्या यूज करते हैं, नॉर्मल पॉलीथीन शीट वगैरह यूज करते हैं ना। तो कई सारे एरियाज में, मैं बस मैंने एक एग्जाम्पल बताया, कई सारे इंडस्ट्रीज में इस तरह की टेक्निकल टेक्सटाइल्स का इस्तेमाल होता है। जैसे मेडिस-, मेडिसिन फील्ड में इसको मेडिटेक बोलेगा, बिल्डिंग फील्ड में बिल्टेक बोलेगा, मोबिल टेक मतलब जो ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में यूज होगा, फिर cloth tech, oekotech, geotech, pack tech, home tech, pro tech, Indutech and sport tech. तो एक एक सेक्टर में जब यूज करते हैं ना इन सारे टेक्सटाइल्स को, तो इनको अलग अलग नाम से पुकारता है। आप देखिए क्या क्या लिखा है, home tech, meditech, mobile tech and build tech, ये चारों टाइप ऑफ टेक्निकल टेक्सटाइल्स है। और इनको प्रमोट करने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा एक नेशनल टेक्निकल टेक्सटाइल्स मिशन भी है, right. Under 9, under Swachh Survekshan Gramin 2021, which of the following are factors considered in the household survey for open defecation free declaration? Video pause कीजिए और आंसर बताइए। Now the answer is option A, 1, 2 and 3 only. Statement 4 गलत है। देखिए दोस्तों, स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण 2021 बेसिकली हमारा जो स्वच्छ भारत अभियान है उसी का इंप्लीमेंटेशन देखने के लिए स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण बेसिकली एक सर्वे हुआ था। तो हर विलेज में जाके उन्होंने ये देखा कि ओपन डिफिकेशन, डिफिकेशन फ्री अगर डिक्लेयर करना है तो क्या-क्या क्राइटेरियाज फॉलो होना चाहिए।
है ना, कुछ कंडीशंस रखते हैं, वो सबको फुलफिल करना चाहिए, तब जाके आपका विलेज हम ओपन डेफिकेशन फ्री डिक्लेयर करेगा। जैसे देखिए फ्लाई प्रूफिंग ऑफ टॉयलेट होने चाहिए, ये हाउस होल्ड सर्वे की बात किया जा रहा है, मतलब घर में जाके वो सर्वे करेगा, एक एक घर में घुस के देखेगा उधर क्या क्या कंडीशंस वो फुलफिल कर रहा है। जैसे टॉयलेट में फ्लाई प्रूफिंग किया है कि नहीं, मतलब टॉयलेट में कोई कीड़े मकोड़े सब घुसना नहीं चाहिए, कोई फ्लाइज नहीं होनी चाहिए, ठीक है, ये सब के लिए प्रूफिंग होना है। Hand washing with soap after defecation, ये फॉलो हो रहा है या नहीं, मतलब टॉयलेट जाने के बाद लोग सोप से हैंड वॉश करते हो या नहीं। Availability of soap and water in और नियर द टॉयलेट, टॉयलेट के अंदर या टॉयलेट के आसपास सोप की अवेलेबिलिटी है, पानी की अवेलेबिलिटी है, वो भी एक कंडीशन है। चौथा लिखा है no visible faces found in the environment और विलेज, ये एक्चुअली विलेज सर्वे में काउंट होता है दोस्तों, ठीक है। इसमें मैं लिखा है factors considered in village survey for ODF declaration and factors considered in household survey for ODF declaration, ठीक है। विलेज सर्वे में कई सारे पॉइंट्स आप पढ़ सकते हो, हाउस होल्ड सर्वे में घर में ये सब देखा जाएगा, ये जो पहला तीन लिखा है और ये चौथा जो है ये विलेज सर्वे में आएगा। So here our answer is option A 1 2 and 3 only. Question number 10, consider the following statements which are correct. Video pause कीजिए और आंसर बताइए। Now the answer is option A 1 and 2 only. देखिए शार्क के बारे में है, world's sharks and rays have seen declines in their population since 2044। ये स्टेटमेंट सही है। देखिए दोस्तों, ये IUCN का एक रिपोर्ट आया था, international union of conservation of nature का, तो उन्होंने ये बोला 2014 से अगर देखोगे जितने शार्क्स एंड रेज है ना, इनका पॉपुलेशन में डिक्लाइन आया है। और इंडिया की बात करें तो इंडिया में करीब 160 स्पीशीज ऑफ शार्क्स है, जिसमें 10 जो है लीगली प्रोटेक्टेड है schedule 1 of the wild life protection act 1972 में। And whale shark which was the first fish species to be protected in India, ये भी आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। आप और भी कुछ डिटेल्स देखा है इंडिया में जितने शार्क्स है उसके बारे में पढ़ लीजिएगा। 2016 में इंडिया को second largest shark fishing nation declare किया था, फर्स्ट इंडोनेशिया था। देखिए World sharks and rays have seen declines in their population since 2014. Very correct. Indian sharks are legally protected, listed under Schedule 1 of the Wildlife Protection Act 1972. ये दोस्तों थोड़ा सा डाउटफुल स्टेटमेंट है क्योंकि मैंने जब बनाया था तो ध्यान नहीं दिया। एक्चुअली मैं इधर बोला है कि 160 स्पीशीज ऑफ शार्क्स है, इसमें ओनली 10 जो है लीगली प्रोटेक्टेड है। अब इधर मैं अगर सही बोलूंगा तो सारे लीगली प्रोटेक्टेड होना चाहिए ना, सारे तो लीगली प्रोटेक्टेड नहीं है दोस्तों, केवल 10 लीगली प्रोटेक्टेड है ये बताया जा रहा है। अभी तो ये थोड़ा पुराना न्यूज़ है, अभी तो और भी ज़्यादा इसमें इंक्लूड हो गया होगा शेड्यूल 1 में, तो ये स्टेटमेंट थोड़ा सा डाउटफुल है, sorry for that. India is the largest shark fishing nation in the world, ये भी गलत है, ठीक है। So answer is option 1 only है एक्चुअली, ठीक है दोस्तों। इस स्टेटमेंट 2 थोड़ा सा डाउटफुल है इसलिए मैं ये छोड़ रहा हूँ। Indian sharks are, all Indian sharks are not legally protected क्योंकि इंडिया में कई सारे शार्क स्पीशीज हैं। So again sorry for that. Which of the following is the definition for average value of all the physical and financial assets owned per household in the recently published All India Debt and Investment Survey? Video pause कीजिए और आंसर बताइए।
Now the answer is option A, average value of assets. देखिए ऑल इंडिया डेप्ट एंड इन्वेस्टमेंट सर्वे के बारे में मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें इनकम, डेप्ट, मतलब हमारे देश में जितने पॉपुलेशन है उनका इनकम कितना है, उनका डेप्ट कितना है, वो सब उस सर्वे में बताया गया। ये 2019 का रिपोर्ट है, बेसिकली आप जाके पब्लिश हुआ है, बेसिकली 2019 में सर्वे हुआ था, ये बताया, बता रहा हूँ मैं, ठीक है। अब इसमें एवरेज वैल्यू ऑफ एसेट्स क्या है, देखिए average value of all the physical and financial assets on per household as on 36 2018, मतलब जितने फिजिकल एंड फाइनेंशियल एसेट्स एक फैमिली या एक हाउस होल्ड होल्ड कर रहा है उसका एवरेज वैल्यू है एवरेज वैल्यू ऑफ एसेट्स। और एक है इंसिडेंस ऑफ इंडेप्टेडनेस, ये क्या है, यही है इसकी जो वैल्यू है, percentage of the indebted household as on 36 2018, मतलब कितने हाउस होल्ड्स इनडेप्टेड है, मतलब जिन, जितने हाउस होल्ड्स के पास डेप्ट है उनका परसेंटेज है। एवरेज अमाउंट ऑफ डेट मतलब average amount of cash dues, जितने पैसे लोन के रूप में या किसी से ऐसे उधार लिया वो सब, उसका एवरेज अमाउंट है एवरेज अमाउंट ऑफ डेप्ट। Average fixed capital expenditure by households, ये क्या होता है, ये बेसिकली कैपिटल एक्सपेंडिचर कितना किया है, मतलब घर के लिए, गाड़ी के लिए, सब कैपिटल एक्सपेंडिचर हो गया ना, जितने फिक्स्ड कैपिटल हो गया, ये हो गया average fixed capital expenditure. So simple question था, average value of all physical and financial assets on per household is average value of assets. Question number 12, what is Linke Hofmann Busch recently seen news? Video pause कीजिए और आंसर बताइए। Now the answer is option B, a German manufacturing company which produces locomotives and rolling stock. देखिए रिसेंटली रेलवे मिनिस्टर ने एक new modern LHB rake of train number 08445 Bhubaneswar जगदा जगदलपुर भुवनेश्वर हीराखंड एक्सप्रेस लॉन्च किया था या फ्लैग ऑफ किया था, ठीक है। उसमें एलएचबी कोचेस यूज किया। एलएचबी मतलब एक टाइप का कोच है दोस्तों, जो कन्वेंशनल कोचेस है ना, हमारे पुराने कोचेस, उससे अलग है। इसमें काफ़ी सारी स्पेशलिटीज है। Basically better comfort and jerk free journey है, ज़्यादा हिलेगा डुलेगा नहीं ये एलएचबी कोचेस जो है। तो आप यही समझ लीजिए, Linke Hofmann Busch coach are passenger coaches of Indian Railways that were developed by Linke Hofmann Busch of Germany. तो एक जर्मन कंपनी बनाया हुआ डिब्बा है जो ट्रेन कंपार्टमेंट से, ये है Linke Hofmann Busch. Question number 13, which of the following hydroelectric power projects HEP is not located in Uttarakhand? Video pause कीजिए और आंसर बताइए। Now the answer is option E, Baira Siul hydroelectric project. ये तो डायरेक्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इसके रिगार्डिंग एक न्यूज़ हमने कवर किया था डेली न्यूज़ में। बेसिकली ये जो 7 प्रोजेक्ट्स है ना उत्तराखंड में हो रहा है, टेहरी, तपोवन विष्णुगढ़, विष्णुगढ़ पीपलकोटी, सिंगोली भटवारी, फटाबियों, ये सब के कारण एक तो गंगा का नेचुरल फ्लो रोक रहा है और काफ़ी सारे एनवायरमेंटल हजार्ड भी है। बेसिकली उत्तराखंड आपको पता है पहाड़ी एरिया है, इधर डैम बना से, बनाने से एनवायरमेंटल हजार्ड भी है। रिसेंटली आपको पता है कि लैंडस्लाइड की वजह से कई hydro electric power projects destroy हो गया था, जिसकी वजह से और ज़्यादा, अ, डिफिकल्ट हो गया था ये जो इवैक्यूएशन वगैरह। तो काफ़ी सारे एनवायरमेंटलिस्ट ने ये पॉइंट आउट किया है, जितने ये डैम बना रहे हो ना, इसमें मैक्सिमम जो है पैराग्लेशियल जोन्स में आता है। अब ये पैराग्लेशियल जोन्स क्या है? ये बेसिकली एक अनस्टेबल एरिया है। इधर आप इस तरह के बड़े बड़े हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट्स वगैरह लेके आओगे, एक एनवायरमेंटल हजार्ड बन सकता है। बेसिकली उत्तराखंड की ज्योग्राफी के लिए इतना सारा डैम्स बनाना सही नहीं है, ये एनवायरमेंटलिस्ट ने पॉइंट आउट किया था। तो बेसिकली एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव में हमारे लिए सात के सात डैम्स इंपॉर्टेंट हो जाता है, ध्यान दीजिएगा। तो here our answer is option E, Baira Siul hydro electric project जो हिमाचल प्रदेश में है। राइट दोस्तों, question number 14, which of the following crops are considered for the Rabi marketing season under minimum support price? Video pause कीजिए और आंसर बताइए। Now the answer is option B, 1, 2 and 4 only. Barley, rapeseed, safflower. देखिए खरीफ क्रॉप्स कौन कौन सा एमएसपी के अंदर? पैडी, ज्वार, बाजरा, माइस, रागी, अरहर, मूंग, उड़द, cotton, groundnut in shell, sunflower seed, soybean, sesamum, niger seed. Rabi crops wheat, barley, gram, masoor, rapeseed and mustard, safflower, toria. And other crops जो राबी एंड खरीफ नहीं है, कोपरा, डी हस्क कोकोनट, रोजवुड, ये सब है। तो here our answer will be option B, 1, 2 and 4. Last question, question number 15, what is the meaning of class of authority as per Finance Act 2018? Video pause कीजिए और आंसर बताइए। Now the answer is option A, exemption to specified income of class of body, authority, board, trust और commission in certain cases. देखिए फाइनेंस एक्ट के थ्रू कुछ बॉडीज को, गवर्नमेंट बॉडीज हो सकता है या फिर कोई ऐसा बॉडीज जो चैरिटी का काम करते हो या ऐसा कोई काम करते हो जिससे कुछ अच्छा होगा, है कि नहीं? तो ऐसे कुछ क्लास ऑफ बॉडी को, अथॉरिटी को, बोर्ड को, ट्रस्ट को या फिर कमीशन को टैक्स एक्सेम्पशंस दे देते हैं। उसके लिए एक प्रोविजन है फाइनेंस एक्ट 2018 के अंदर, इसको क्लास ऑफ अथॉरिटी बोलते हैं, ठीक है। तो रिसेंटली न्यूज में इसलिए आया था, फाइनेंस मिनिस्ट्री ने डिस्ट्रिक्ट मिनरल फाउंडेशन ट्रस्ट को एक्सक्लूड किया, बेसिकली एक्सम किया टैक्स पर पे करने से, ठीक है। ये डीएमएफ इस a trust setup as a non profit body in district affected by mining related operations. देखिए माइनिंग से जो प्रॉब्लम होता है ना, उन लोगों को, उन लोगों का वेलफेयर देखने के लिए, उनकी देखभाल करने के लिए इस तरह की डिस्ट्रिक्ट मिनरल फाउंडेशन ट्रस्ट बनाए थे। अब इनको टैक्स देने की जरूरत नहीं है, ये बोला है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने। तब ये क्लास ऑफ अथॉरिटी वाला टर्म आ गया था। अब ये क्लास ऑफ अथॉरिटी देखिए इसमें और भी कुछ लिखा है, ministry of finance has taken measures to get the DMF trust acceptance from income tax, section 1046 of the act was amended by Finance Act 2018 so that all DMF trust could be notified as class of authority. मतलब कोई भी बॉडी अगर क्लास ऑफ अथॉरिटी डिक्लेयर किया, नोटिफाई किया, तो उनको टैक्स देने की जरूरत नहीं है। So option A is our answer. तो दोस्तों दैट्स एंड ऑफ इट। ये वीडियो मैं इधर फिनिश कर रहा हूँ। आई होप आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे प्रोवाइडेड है। आप लोगों के वैल्यूएबल सजेशंस एंड कमेंट्स आप मुझे प्लीज बता दीजिएगा कमेंट बॉक्स के through. Thank you for watching, bye bye, have a nice day.